हेलो फ्रेंज मैं अनामिका मेरी कीचिन में आप सभी का श्वागत है फ्रेंज आज मैं आलू से बनने वाले एक ऐसी ब्रेकफास्ट लेके आई हूँ जिसे हम 10 मिनट में बना सकते हैं और इसे बनाना जितना ही आशान है उतना ही खाने में टेश्टी है यह रेश्पी जो है कोडियन रेश्पी है लेकिन हम इसे इंडियन इस्टाइल में बना के दिखा रहे हैं जिसे और भी टेश्टी हो जाएगा इसे चाहें तो आप ब्रेकफास्ट में या बच्चों के टीफिन में या शाम के श्नेक्ष में कभी भी बना सकती हैं ये बहुत हेल्दी डेखफास्ट है तो फिर्ट अगर आज की मेरी रेश्वी आपको अच्छी लगे तो मेरे चैनल को लाइक कीजिए सब्सक्राइब कीजिए सेयर कीजिए और कमिट करना मत भूलिए तो चलिए हम पोटेटो पैंकेक बनाना शुरू करते हैं पोटेटो पैंकेक बनाने के लिए हमने जो इंग्रिडियेश लिया है वो है दो आलो ए मेडियम साइज के आलो को हमने सील लिया है और उसे पानी में डुबा कर रख लिया है इससे क्या होता है कि आलो काला नहीं पड लिए हैं जितना यूज होगा हम डालेंगे हडी मिर्च को हमने बारिक काट लिया है धनिया पत्ता को भी बारिक काट लिया है ब्लैक पेपर शॉल्ट प्याज को चील लिया है और फ्राइ के लिए हम तेल लिये हैं मिक्सिंग भावल लेंगे और उसके एक ग्रेटर के मदद से आलू को ऐसे हम घीश लेंगे तो हम बारिक वाला नेटर लेंगे जिससे अपना आलू जो है एक दम बारिकी से घीश जाए यह बहुत आसानी से घीश जाता है यह हमने बारिक वाले जाली से आलू को ग्रेट कर लिया है अब हम सेम जाली से इसे भी ग्रेट करेंगे प्याज को तो इसे हम अच्छे से ग्रेट कर लेंगे अब हम इसमें डालेंगे कॉर्ण फ्रोर आपके पास कॉर्ण फ्रोर ना हो तो मैदा भी जाल सकते हैं यह औरा रोत का पौडर हो तो ओ भी जालेंगे अगर मिक्स करने के बाद ज़रूरत पड़ी तो डालेंगे नहीं तो उतना ही रहने देंगे इसने हम एक छोटा चमस नमक डालेंगे आप अपने स्वात के अनुशार डालिए हमने एक छोटा चमस ब्लाइक टेपर ले लिया है एक हरी मिर्च को बारिक काट लिया है थोड़ा सा धनिया पत्ता हमने काट लिया है अब हम इसे अच्छे से मिक्स करेंगे तो आलो और प्याज में पानी होता है उसी पानी में हमें इस मिश्रन को मिक्स करना है तो अब हम इसे हांस से मिक्स करेंगे तो अच्छे से हम इसे मिक्स कर लेंगे इसमें हमें एक्स्ट्रा पानी नहीं डालना है क्योंकि already आलो और प्याज से पानी निकलता है उसी पानी में ये मिक्स हो जाता है और जब हम नमक डाले हैं तो इसमें पानी और भी छोड़ेगा तो हम इसे दो मिनट के लिए रेश्ट होने के लिए छोड़ देंगे हो चुके हैं अब हम गैस के तरफ चलेंगे तो गैस पे हम एक पैन रख लिए हैं और गैस को हम अन कर लेंगे अब हम उसमें डालेंगे दो बड़ी चमच तेल और तेल को हम अच्छे से गरम होने देंगे यहाँ पे या पटर या घी कुछ भी यूज कर सकती है हमने तो तेल यूज किया है तो तेल को फैलाते हुए हम इसे अच्छे से गरम होने देंगे हो चुका है अब हम इसमें पेश्ट को डाल देंगे तो इसमें से एक ठंसी आवाज आएगी और इसे हम सम्मझ से फैला देंगे तो इसे हमने एक बड़ाबर सेप में चारो तरफ फैला लिया है आप इसे चाहें तो छोटा छोटा भी पैनकेक का सेप दे सकते हैं लेकिन यहां पर हमने एक ही बार में बड़ा सा बनाया है बाद में हम इसे काटके पीसेस करेंगे अब हम एक साइड से इसे दो से तीन मिनट तक पकने देंगे गैस का फ्लेम हम मेडियम रखेंगे अब हम इसे चेक करेंगे तो सबसे पहले हम किनारे किनारे से ऐसे एक बार इसे हिला लेंगे अगर अच्छे से पक जाए तो ये अटोमेटी ऐसे हिलता है अब हम इसे एक बार फ्लिप करेंगे अउधाने से ऐसे करके और ऐसे फ्लिप कर लेंगे और केक को चेक कर लेंगे तो हम ऐसे हिलाएंगे, अभ्यान से देखिए, इसमें से एक साउंड आ रहा है करकर की, तो आप समझे एक रिस्पी हो चुका है, तो हम गैस के फ्रेम को आप आउस कर लेंगे, और एक सिंपल सा प्लेट लेंगे, और उस पे ऐसे टस करते हुए, इसे फ्लिप कर लेंगे, तो चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए, और कमेंट करना मत भूलिए, धन्यवाद,